Patanjali Yogpeeth की तरफ से काफ़ी सारे अलग अलग सब्जेक्ट्स के pgt TGT teachers की recruitment आई हुई है। इस recruitment के बारे में सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से इनके ऑफिशियल Notification और ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से इस वीडियो में हम आपको प्रोवाइड कराने जा रहे हैं। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक ज़रूर से ज़रूर देखें और ऑल ओवर इंडिया लेवल से Teachers Recruitment की सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सबसे पहले देखेंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट और उसके बाद इसका डिटेल्ड Notification. ये देखिए दोस्तों, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट acharyakulam की तरफ से recruitment आ रही है। Patanjali Yogpeeth का ही school है, haridwar में school है। यहाँ वैकेंसियाँ आई हुई हैं। वैकेंसियाँ आपको मिल जाएंगी। यहाँ कैरियर्स का सेक्शन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक करें। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये Notification आपके सामने आ जाएगा और यहाँ क्लिक करके आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है Notification और ये इसका एप्लीकेशन फॉर्म है। acharyakulam Patanjali Yogpeeth haridwar की तरफ से recruitment आई हुई है। वैकेंसियों की डिटेल देख लेते हैं Notification के माध्यम से ही। तो ये देखिए दोस्तों, एक रेजिडेंशियल school है under the aegis of Patanjali Yogpeeth Haridwar. वैकेंसियां pgt और tgt में है, history, political science, social science की। इनके लिए आपने एमए हिस्ट्री ज्योग्राफी से कर रखी हो। साइंस की भी वैकेंसी इसके लिए एमएससी फिजिक्स में कर रखी हो। इंग्लिश, हिंदी, मैथमेटिक्स, संस्कृत और शास्त्रा और वेद और पेंटिंग की भी यहाँ recruitment आई हुई है। तो काफ़ी सारे teachers की वैकेंसियाँ हैं। काउंसलर की भी वैकेंसियाँ हैं, सिर्फ लेडी के लिए है। मास्टर साइकोलॉजी में आपने कर रखा है, counselling psychology with working experience, तो आप आवेदन कर सकते हैं। वार्डन की भी वैकेंसी है, ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट में और वर्किंग एक्सपीरियंस रेजिडेंशियल school का। साइंस लैब असिस्टेंट की वैकेंसी है, graduate with science stream with working experience in similar position. Nurse की वैकेंसी भी है, डिग्री डिप्लोमा नर्सिंग में आपके पास है, वर्किंग एक्सपीरियंस है रेजिडेंशियल school का, तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसी के साथ साथ कारपेंटर, प्लम्बर और इलेक्ट्रिशियन की भी यहाँ वैकेंसियाँ आई हुई हैं। जहाँ तक एलिजिबिलिटी की बात है, qualification as per CBSE norms, candidate must have good academic background, digital proficiency and be comfortable in spoken English, तो इंग्लिश भी आपको बोलनी आनी चाहिए। आगे देखिए क्या क्या आपको मिल जाएगा। School offers free lodging and boarding, education at subsidised fee for two childrens, pay as per seventh pay commission, PF and gratuity. तो सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलेगी, पीएफ भी आपका कटेगा, ग्रेजुएटी भी आपको मिलेगी इसमें, और फ्री रहना खाना बिल्कुल फ्री होगा और सब्सिडाइज्ड एजुकेशन होगी दो बच्चों तक। तो ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप तक पहुंचानी थी वीडियो के माध्यम से। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।